किसान साथियों, ये है कुबोटा एम यू पचपन ज़ीरो एक फोर व्हील ड्राइव का ट्रैक्टर है। आज मैं आपको इस वीडियो में इस ट्रैक्टर की पूरी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन और डिटेल बताऊंगा। साथियों, जैसा कि आप देख सकते हैं, कुबोटा के स्टाइल और लुकिंग बहुत ही शानदार, टिपिकल कुबोटा का कलर और ग्राफिक्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। Designed by Kubota in Japan, ये पूरी तरह से जापान में बना हुआ ट्रैक्टर है। अभी इसकी इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही है। आप आगे से ट्रैक्टर की लुक देख सकते हैं, काफ़ी हैवी वेट ट्रैक्टर के आगे आपको दिए गए हैं। ये ऑलरेडी काफ़ी भारी है, तेईस कुंटल चौबीस कुंटल के बीच वेट है इस ट्रैक्टर का। साथ ही दूसरी साइड से आप ट्रैक्टर की लुक देखिए। साथियों, ये ट्रैक्टर के अगर इंजन के फीचर्स की बात करें तो इसका इंजन फोर वॉल्व सिस्टम पर काम करता है। जो आपके नॉर्मल इंजन होते हैं उनमें एक पिस्टन पर दो वाल्व होते हैं, लेकिन इस ट्रैक्टर के इंजन में आपको एक पिस्टन पर चार वाल्व मिलते हैं। दूसरी बात, इसके अंदर आपको बैलेंसर शाफ्ट मिलती है, जो ट्रैक्टर के इंजन द्वारा जो आपका वाइब्रेशन होता है उसे बिल्कुल ख़त्म कर देती है। एकदम साइलेंट ट्रैक्टर हो जाता है और वाइब्रेशन फ्री हो जाता है। तीसरा आता है बूस्ट कंपेंसेटर। इसका मतलब ये जो आपका कंबस्टन चैम्बर होता है, जब पिस्टन के ऊपर फ्यूल में आपके आग लगती है तो उसे इफेक्टिव बनाता है। इसकी वजह से इसका जो फ्यूल की कंजम्पशन है, जो तेल की खपत है, वो बहुत ही कम हो जाती है। साथियों, अब इसके इंजन के मेन फीचर्स की बात कर लेते हैं। इसके अंदर आपको पचपन एच पी, तेईस सौ इंजन रेटेड आरपीएम, चार सिलेंडर, टर्बो चार्ज्ड, चौबीस सौ चौंतीस सीसी का इंजन लगा हुआ है, जिसका बोर 87 mm और स्ट्रोक 102 एक सौ दो दशमलव चार एम एम है। साथियों, इस ट्रैक्टर का टॉर्क आपको एक सौ छियासठ न्यूटन मीटर मिलता है, जो कि नॉन टर्बो के इंजन का है। इसमें टर्बो लगा हुआ है और इसकी तो इसका टॉर्क बढ़ जाएगा। एक सौ छियासठ newton metre non turbo engine का टॉर्क है सत्रह सौ इंजन रेटेड आरपीएम पे। साथियों, इसका टॉर्क मुझे मिला नहीं इस वाले ट्रैक्टर का कहीं पर, तो इस इंजन मॉडल का एक सौ छियासठ न्यूटन मीटर टॉर्क होता है बिना टर्बो वाले इंजन का सत्रह सौ इंजन रेटेड आरपीएम पर। वैसे कुबोटा दावा करता है कि इसके अंदर आपको 27% का टॉर्क मिलता है, जो कि वेबसाइट पे दिया हुआ है। साथियों, इसके अंदर आपको कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वॉयर मिलता है। बैटरी को आगे माउंट किया गया है, जिससे आपके ट्रैक्टर का वेट एडजस्ट रहे और बैटरी आपकी हुड के अंदर सेफ रहे। साथियों, इसके अंदर आपको डुअल एलिमेंट ड्राई टाइप का एयर फिल्टर मिलता है, माने सूखा फिल्टर इस ट्रैक्टर के अंदर आपको दिया गया है। साथियों, सिंगल पीस हुड तो आप देख ही सकते हैं, इसका इंजन टर्बो चार्ज है, इसमें टर्बो लगी हुई आपको मिलती है, क्योंकि ये 50 एचपी से ऊपर का 55 एचपी का ट्रैक्टर है। वेट आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ट्रैक्टर पर जो आगे वेट लगा हुआ है उसे लगा सकते हैं और डिसइंगेज भी कर सकते हैं। साथियों, इसका पंप, फ्यूल पंप जो है वो आपको माइको बोस कंपनी का नहीं मिलता, इनलाइन पंप है, खुद कुबोटा इस ट्रैक इस पंप को बनाती है।
नीचे आपको डबल डीजल फिल्टर मिल जाता है और वाटर सेपरेटर का ऑप्शन भी किसान भाई को मिल जाता है। साथियों, ये देखिए, आपके मजबूती प्रदान करने के लिए आगे से पीछे तक पूरे इंजन को एक गार्ड दिया गया है, एक जिससे कि आपके इंजन पर कोई चोट या किसी हैवी लोड करते समय आपका ट्रैक्टर आगे आगे से उठ के गिरता है या कुछ भी, उस पर आपके इंजन पर कोई इफेक्ट ना पड़े। डुअल पीटीओ है, इसके अंदर आपको स्टैंडर्ड और इकोनॉमी दो तरह की पीटीओ मिलती है। साथियों, ये जो आप देख रहे हैं फाइबर का ब्लैक कलर का, ये पीछे से आगे तक पूरा डीजल का टैंक है, ये आप देख सकते हैं, और इसकी कैपेसिटी आपको 65 लीटर्स की मिल जाती है। फाइबर का डीजल टैंक है, काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर कुबोटा एम यू पचपन जीरो एक की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार ग्राफिक्स के साथ। E C D I S engine है, फोर वोल्व की आपको टैगिंग मिलती है, डुअल पीटीओ की आपको टैगिंग मिलती है, इकोनॉमी और स्टैंडर्ड, वो आगे चलकर पीटीओ के बारे में हम बात करेंगे। साथियों, इस ट्रैक्टर का प्लेटफॉर्म एकदम सपाट दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसकी डेक एकदम सपाट दी गई है और काफ़ी शानदार और कंफर्टेबल बनाया गया है। साथियों, यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक लॉक मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और इसकी सेंसिंग को भी आप थोड़ा बहुत अपनी ज़रूरत के हिसाब से एडिट कर सकते हैं। एडजस्टेबल सीट मिलती है, आप अपनी सीट को आगे पीछे और अपने वेट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। डिफरेंशियल लॉक की सुविधा इस ट्रैक्टर में भी आपको मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ये लीवर आपका क्यूआरसी कपलर के लिए सेपरेट लीवर दिया गया है। काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर बनाया गया है, काफ़ी शानदार ट्रैक्टर बनाया गया है कुबोटा की तरफ से। सस्पेंडेड पैडल मिलते हैं कारों की तरह, जो चलाने में आपको ऑपरेट करते हुए ट्रैक्टर को बहुत ही आसान बना देंगे। साथियों, ट्रैक्टर के रियर एक्सल और स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं। इसके अंदर आपको डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है, ये आप देख सकते हैं। आपकी जो सॉफ्ट है, जो आपके जैक हैं पावर स्टीयरिंग के, वो दोनों तरफ एक्चुएटिंग कर सकते हैं, लेफ्ट भी और राइट भी, दोनों पहियों पे अलग-अलग सॉफ्ट लगी हुई हैं। और साथियों, अगर इसके फ्रंट एक्सल के गियर सिस्टम की बात की जाए, जो इसके ट्रांसमिशन की बात की जाए, तो इसके अंदर आपको बेवल गियर सिस्टम, जो कि कुबोटा द्वारा ही बना हुआ है, मिलता है। ये फुल्ली वाटर प्रूफ है और इसमें ग्रीसिंग पॉइंट दिए गए हैं। काफ़ी अच्छा और रिलायबल इसका फ्रंट एक्सल का आपको गियर सिस्टम मिलता है, डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है और इसमें आपको फ्रंट पीटीओ नहीं मिलती। ये एक ध्यान रखने की बात है, इस ट्रैक्टर में आपको फ्रंट पीटीओ का ऑप्शन नहीं मिलता। दोनों तरफ से एक्चुएटिंग है, डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग। साथियों, इस ट्रैक्टर के फ्रंट टायर आपको नौ पाँच चौबीस के मिलते हैं। यहाँ पर कुछ एडिशनल डिटेल है, आप वीडियो को पॉज करके इजीली पढ़ सकते हैं।
तीन साल की स्टैंडर्ड वारंटी कंपनी की तरफ से दी जा रही है, जिसका किसान भाई लाभ उठा सकते हैं। साथ ही दूसरी साइड भी कुछ आपको टैग मिलते हैं, कुछ ब्रांडिंग्स मिलती हैं, dual clutch, shuttle shift, O I B, power steering. इनकी धीरे धीरे चल के हम बात करते रहेंगे। पचपन जीरो एक की ब्रांडिंग है। साइलेंसर के ऊपर एक जाली लगी हुई है जिससे किसान भाई का हाथ वगैरह न लगकर उसे चोट ना पहुंचे। फोर बाई फोर का टैग लगा हुआ है। पिछले टायर, रियर टायर इस ट्रैक्टर के अंदर आपको सोलह नौ अट्ठाईस के मिल जाते हैं, जो कि हैवी काम करने के लिए, बड़े काम करने के लिए काफ़ी अच्छे टायर और आपकी ज़मीन पर पकड़ बनाए रखते हैं। साथियों, ट्रैक्टर के पिछले हिस्से की बात कर लेते हैं। इसका रियर एक्सल आपको प्लेनेटरी गियर ड्राइव मिलता है। प्लेनेटरी ड्राइव कह लीजिए, ई पी I कह लीजिए, कुछ भी, लेकिन काफ़ी अच्छा और हैवी काम करने के लिए काफ़ी रिलायबल है। विथ ग्रीसिंग पॉइंट, इसके पिछले हिस्से में आपको ग्रीसिंग पॉइंट दिए गए हैं। इसका पूरा हिस्सा, पूरा पिछला हिस्सा तेल में डूबा हुआ नहीं मिलता। साथियों, इस ट्रैक्टर की लिफ्ट कैपेसिटी आपको 1800 केजी और 2100 केजी मिलती है। इसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, मतलब एक ट्रैक्टर में ही आपको दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं। थ्री सेंसिंग पॉइंट दिए गए हैं आपके ट्रैक्टर के साथ इम्प्लीमेंट को अटैच करने के लिए और आपकी मिट्टी के अकॉर्डिंग सेंस करने के लिए, जो कि जुताई वगैरह के कामों पर काफ़ी हेल्पफुल होता है। डबल क्यूआरसी कपलर मिलता है। और यहाँ पर जो ये आप येलो कलर का लीवर देख रहे हैं, ये पीटीओ का लीवर है। इसमें आप इकोनॉमी, स्टैंडर्ड पीटीओ और न्यूट्रल, तीन ऑप्शन इस ट्रैक्टर की पीटीओ के लीवर में आपको मिल जाते हैं। Double QRC coupler, laser leveller, MB plough वगैरह चलाने के लिए, टिपिंग ट्रॉली वगैरह लगाने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। फाइबर का आपको इसमें टूल बॉक्स मिलता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में आपको एडजस्टेबल हिच मिलता है, आप ऊपर से नीचे हिच को एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसकी पीटीओ 47 एचपी की पीटीओ, जो कि अपनी 47 HP 2300 engine rated RPM पे प्रोड्यूस करती है। सिक्स स्प्लाइन 540 आरपीएम, 2300 इंजन रेटेड आरपीएम पे स्टैंडर्ड, और इकोनॉमी पीटीओ आपको 750 आरपीएम, 2200 इंजन रेटेड आरपीएम पर मिलते हैं। पीछे से आप ट्रैक्टर की लुक देख सकते हैं, शानदार इंडिकेटर्स और प्लाउ लैंप कंपनी आपको प्रोवाइड करा रही है। काफ़ी शानदार लुकिंग और हैवी बैक बैक एंड और फ्रंट एक्सल के साथ ये ट्रैक्टर फोर व्हील ड्राइव का किसान भाई को मिलता है। शानदार ट्रैक्टर है हैवी काम के लिए। पचपन एचपी का पूरा ट्रैक्टर है, 55.1 एचपी का। ये आप ट्रैक्टर के ऊपर से लुक देख सकते हैं, काफ़ी शानदार ट्रैक्टर। बॉडी को छोटा रखा गया है और ट्रैक्टर को हैवी बनाया गया है, काफ़ी अच्छे से डिज़ाइन किया गया है। साथ ही यहाँ पर ये आप ट्रैक्टर, ट्रैक्टर का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हैं, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ 3000 प्लस आरपीएम तक इस ट्रैक्टर का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने के लिए मिलता है।
और इसके अंदर आपको एलईडी लाइटिंग कंपनी की तरफ से मिल रही है। साथियों, स्टीयरिंग व्हील काफ़ी छोटा है और कंफर्टेबल है। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग है, काफ़ी ईजी होने वाला है स्टीयर करने में। हॉर्न स्टीयरिंग के लेफ्ट हैंड साइड पे मिलता है और राइट हैंड साइड पे आपको हैंड रेस मिल जाती है। साथियों, उसके नीचे डैशबोर्ड पे आपको लाइटिंग, पार्किंग, इंडिकेटर्स और की स्विच मिल जाता है। किसान भाई की अच्छी रीच के लिए हर चीज़ को काफ़ी अच्छे से डिज़ाइन किया गया है और अच्छे से पेस्ट किया गया है। साथियों, ये देखिए यहाँ पर पार्किंग, ये जो आप रेड कलर में एक छोटा सा लीवर देख रहे हैं, यहाँ पर ये पार्किंग आप ब्रेक लगा सकते हैं, हैंड ब्रेक का लीवर है। और यहाँ पर ये two wheel drive four wheel drive में कन्वर्ट करने के लिए एक अलग लीवर दिया गया है क्लच के एकदम पास। साथियों, अगर इस ट्रैक्टर के पैडल्स की बात की जाए तो सस्पेंडेड पैडल है, चलाने में बहुत ही आसान, ऑपरेट करने में बहुत ही आसान ये ट्रैक्टर है। क्लच की बात की जाए तो इसके अंदर आपको डबल क्लच मिलता है। जो मेन क्लच है आपका वो फाइव फिन क्लच मिलता है। नॉर्मली ट्रैक्टर में आपको चार फिन का क्लच मिलता है, लेकिन इस ट्रैक्टर में आपको पाँच फिन का क्लच मिल रहा है। यहाँ पर ये पीटीओ का क्लच अलग से दिया गया है, उसका लीवर जो मेरे हाथ में इस समय है आप देख सकते हैं, इंडिपेंडेंट क्लच इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिलता है। साथियों, अगर इस ट्रैक्टर के गियर बॉक्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको fully synchromesh shuttle shift 12 gear आगे जाने के लिए और 4 गियर पीछे जाने के लिए सटल शिफ्ट और सिंक्रोमेश टेक्नोलॉजी के साथ मिलते हैं। सटल शिफ्ट का मतलब जिस स्पीड में आप आगे जा रहे हैं उसी स्पीड में आप पीछे जा सकते हैं। बहुत ही अच्छा और शानदार फीचर है। साथियों, ब्रेक्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको multi plate oil immersed disc brake मिल जाते हैं और ब्रेक के बिल्कुल पास ही आपको हैंड ब्रेक का लीवर मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। काफ़ी शानदार और कंफर्टेबल ट्रैक्टर है। साथियों, ब्रेक के पास ही आपको फुट रेस मिल जाती है और ये है आपका main gear lever one two three four और neutral. Synchromesh side shift gear box है। साथियों, यहाँ पर ये आपको क्यूआरसी कपलर का लीवर मिल जाता है राइट हैंड साइड पे। पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर मिल जाते हैं राइट हैंड साइड पे। आपकी 2100 केजी मैक्सिमम तक की हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पर कुछ पीटीओ और आरपीएम और आपकी स्पीड का चार्ट है, उसे आप आराम से देख सकते हैं। साथियों, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर इस ट्रैक्टर की कीमत की बात की जाए तो इसकी कीमत दस लाख अट्ठावन हज़ार रुपये रखी गई है और इसकी प्राइस में ये जो आप ऊपर छतरी और म्यूजिक सिस्टम देख रहे हैं ये इन्वॉल्व नहीं है। साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना।